प्रेस्ट बेल आइकान अन यूटूब अप एंड नेवर मिस अनाथर अपडेट तो दोस्तों स्वागत है अब सभी को मेरे चैनल पर में वापने लिद्ट आपटेट आपस आगे हो एक और वीडियो के साथ और दोस्तों आप यहां देख सकते हो मैं अपने बाइक का जो योसंग 250 cc है उसका फ्यूल फंप चेंज करवा रहा हूं क्यूंकि जब मैंने पैंटिंग के लिए दिया था इस पाइक को तो पता नहीं मुझे पैंटर ने इसका फ्यू तो इसलिए मुझे एक नाया फ्यूल पर्म और करना पड़ा था जिसके उज़े से मैंने शोरूम को कॉंटैक्ट किया तो शोरूम वाले ने बताया कि मुझे नाया फ्यूल पर्म 21,000 रुपीज जो की 21,000 पड़ेगा और साथ-साथ में मेरी बाइक का जो चेंग स्प्रॉक दोस्तों 40,000 रुपीज बहुत ज्यादा होता है तो मैंने क्या किया मैं आपको बताता हूँ आप यह देखे मेरा फ्यूल पंप जो है अभी इससे निकाल दिया गया है और आपको मैं दिखाता हूँ कहां कट हुआ है यह देखे यह स्पार्ट में कट हुआ था तो उसमें बिठा के मुझे दे दिया था तो चलिए दोस्तों मैं बताता हूँ मैंने क्या किया मेरे एक दोस्त से पता चला कि एक वेबसाइट है यह संग सोर्स डाट कॉम तो दोस्तों यह कोरिया की कंपनी है जो यह संग की स्पेर पार्ट्स सेल करती है तो मैं इस वेबसाइट में मुझे चाहिया था रेर्स पॉकेट, फ्रेंड्स पॉकेट, और चेन, और फ्यूल पंप तो मैं सर्च किया इस पॉकेट के लिए इस वेबसाइट में और मुझे रिजल्ट मिला जो कोई भी इस पॉकेट अवलेबल है उनके पास उसको देखा और मेरे बाइक का मैचिंग का जो इस पॉकेट था उसको मैंने उपन किया और उसका प्राइस देखा तो बहुत कम था 690 रूपीज था और यह मेरे बाइक के लिए सुटेवल है तो मैंने उसको ओर्डर कर लिया फिर उसके बाद मुझे चहिया था रेस पॉकेट तो मैं तुरंट गया रेस पॉकेट के लिए सर्च किया फिर मेरे बाइक को जो मैच होता है मैंने उसको सेलेक किया और उसको ओर्डर किया और उसका प्राइस था 1,725 रुपीज तो यह बहुत ही कम प्राइस में अबलेबल था इस वेबसाइड में तो मैंने इसको भी ओर्डर कर लिया और उसके बाद चेन के लिए मैंने सर्च किया और इसका जो चेन था 520 x 112 चेन जो इसका मैचिंग था तो मैंने उसको सर्च किया और मुझे मिल गया था उसका और उसका प्राइस 3,750 रुपीज था तो मैं इसको भी ओर्डर कर लिया तो उसके बाद मैं जे चाहिया था फ्यूल पंप तो इसलिए मैंने किया किया फ्यूल पंप के लिए सर्च किया और इसका फ्यूल पंप भी इसमें अविलेबल था और प्राइस मैं देखके सर्प्राइस था क्योंकि इसका प्राइस 9,202 रुपीज था क्योंकि शोरूम न तोटल बिल हुआ 21,000 इंक्लूडिंग करन्सी कन्वर्शन और कस्टम ड्यूटी मिला के जहां पर शोरूम वालों ने बताया था कि 40,000 होगा तो 21,000 में बहुत कम प्राइज में मिझे इसके स्पेर पार्ट्स मिल गए और शिप्मेंट भी 10 दिन के अंदर-अंदर मेरे घर पे पहुंच गया था तो चलिए मैं इसका अंबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ और उन्होंने यह भी मुझे बताया था कि कुछ गिफ्ट भेज रहे हैं क्योंकि मैंने पहली बार ऑनलाइन में ओर किया था तो इसलिए वो लोग मुझे गिफ्ट भी भेज रहे हैं तो चलिए उन्होंने क्या गिफ्ट भेजा मैं आपको ओपन करके बताता हूँ दोस्तों बहुत अच्छी तरह से इन्होंने पैक किया है तो चेले देखते हैं यह देखे यह जो है चैन है जो मेरे बाइक के लिए चाहिए था और इसको भी अच्छी तरह से उन्होंने पैक करके भेजा है और मैं आपको इसको बताता हूँ बाद में ओपन करके तो इसको एकता कि इसको साइड में रख देता हूँ आभी इसके बाद में आपको इसको उपन करके बताता हूं तो चलिए नेक्स्ट आइटम देखते हैं हम लोग नेक्स्ट जो आइटम है वो हैค़े orice pocket तो इसका में quality भी आपको बताता हूं छलिए मैं इसको open कर लेता हूं तो यह देख सकते हैं आप 1700 रुपीस के लिए दोस्तों इंडिया में भी शायद नहीं मिलेगा आपको यह प्राइस में तो इसका कॉलिटी भी अच्छा है देखते हैं इसको यूज करके कितने किलोमीटर्स तक मैं यूज करता हूं तो चलिए नेक्स्ट प्रोडेक्ट देखते हैं हमें तो एक और बॉक्स दिया है अधर तो उसको ओपन करके मैं बताता हूं आपको मुझे लगता है कि यह गिफ्ट उन्होंने मुझे भेजा है एक पेर ओफ सॉक्स है और यहां पर कॉफी पॉडर दिया गया है जो कोरिया की है और चलिए कोई बात नहीं कुछ तो भेजा उन्होंने क्वालिटी सॉक्स का अच्छा ही है नॉट बैड तो चलिए दूसरा बॉक्स ओपन करता है और देखते हैं इसमें फ्यूल पंप होगा तो चलिए देखते हैं फ्यूल पंप को अच्छा है अच्छा है अच्छा है यह देखिए यह राफ फ्यूल पंप और इसके अंदर रेर्स पॉकेट दाल दिया है उन्होंने तो महीं वह सोच रहा था रेर्स पॉकेट कांग गया है तो इसमें है तो चलिए आपको मैं पुना फ्यूल पंप बताता हूं यह देखिए एकदम नया नया क्वालिटी तो इसका ओरिजिनल ही दिख रहा है और यह देखिए जो पाइप था ना वो तूड़ गया था उसमें अच्छा क्वालिटी का है इसको अभी मैं बाजू रख देता हूं तो यह रहा रेर्स पॉकेट फ्यूल पंप और एक और बॉक्स है इसके अंदर यह देखिए यह तो मैंने ओर्डर नहीं किया था यह है ओईल फिल्टर अच्छा यह भी इन्होंने गिफ्ट के त्रू बे इसको बाजू रख देता हूं मैं और आपको बदाता हूं क्या-क्या चीजे मुझे मिली है एक साथ मैं आपको दिखाता हूं चिलिए तो यह है ओईल फिल्टर तो दूसरा है फ्यूल पंप और नेक्स मैं आपको फ्रेंट स्पॉकेट भी दिखाऊंगा और उसका कॉलिटी भी देखते हैं चलिए एक्टम प्रीमियम कॉलिटी लग रहा है अच्छा है अच्छे कॉलिटी का लग रहा है तो नेक्स मैं आपको दिखा रहा हूं रेर्स पॉकेट जो इसका कॉलिटी भी अच्छा है और मैं अभी आपको बताने वाला हूँ चेन मैं इसको ओपन करके दिखाता हूँ इसका कॉलिटी भी देख लेता है किस तरह से हैं तो पैकिंग ओपन कर रहा हूँ तो दोस्तों यह रहा जो चेन मैंने ओडर किया था कुछ ऑईल जैसा लग रहा है अच्छा इन्होंने अल्रडी लूब्रिकेट किया हुआ है इस चेन को तो इसका कॉलिटी देखने के लिए अच्छा ही है इसको यूज करने के बाद पता चलेगा तो दोस्तों मैं आपको रेकमेंड करता हूँ अगर आपको कुछ खरीदना है योसं के स्पेर पार्ट्स तो आप इस वेबसाइट से खरीद सकते हो तो बहुत चीप पड़ेगा अपको अगर आप शोरूम कंपैर कर रहे हो शोरूम है तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब तो करना ही है बहुत चले मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए अलविदा